Hello everyone, आज है आठ मई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Suzlon Energy के बारे में। थर्टी नाइन रुपीज़ का शेयर है। आज देखा जाए ना तो मिड कैप में अच्छी रौनक है। कल काफ़ी बड़ी गिरावट थी इवन पूरे बाजार में, उससे पहले मंडे को भी काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली थी। पिछले दो दिनों से लगातार गिरावट है, लेकिन सुजलॉन का शेयर आज भी गिरावट दिखाता हुआ नजर आया, जबकि आज मिड कैप में तेज़ी है और यहाँ पर तेज़ी नहीं है। बात करेंगे इस वीडियो में सुजलॉन के बारे में, क्योंकि क्योंकि कहीं ना कहीं ये जो लेवल है वो इम्पॉर्टेंट भी है, क्योंकि इससे पहले भी अगर आप देखो तो इसी लेवल से गिर के थर्टी नाइन पे जाने के बाद एक अच्छी रफ्तार पकड़ी थी। हालांकि कोई अच्छी मतलब ये तीन रुपये अप गया था, ठीक है, उतना ज़्यादा नहीं था, लेकिन वापस अब गिर कर नीचे भी आ रहा है। तो बात करना बनता है कि सपोर्ट कहाँ पर है और रेजिस्टेंस कहाँ पर है। और पिछले कुछ टाइम से अगर आप देखो तो ये कंसोलिडेट कर रहा है। अगर आप यहाँ पर नवंबर से लेकर अब तक देखो तो चालीस और पचास के बीच में ही अटका है ये। तो बात करेंगे उसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो एक साल में तीन सौ साठ परसेंट का ग्रोथ है। आठ रुपये से पचास रुपये पर गया था ये। उसके बाद गिरावट ऐसी आई कि पैंतीस रुपये का भी मुंह देखने गया था ये, फिर तेज़ी बनी, फिर वापस चालीस रुपये के नीचे आया था। थर्टी नाइन रुपीज़ पर जाने के बाद फिर से तेज़ी दिखाई थी, अब वापस गिरावट आई है, वापस थर्टी नाइन रुपीज़ पर ही आया है। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो जब ये ऊपर जा रहा था मैंने कहा था कि मैं अभी बाय करना पसंद नहीं करूंगा, मैं पैंतीस से चालीस रुपए के लेवल का वेट करना ज़्यादा पसंद करूंगा, और अब ये वो लेवल आ भी चुका है। तो बात करना बनता भी है कि यहाँ से क्या स्ट्रेटेजी हो सकती है। अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो कंसोलिडेट तो कर रहा है। इससे पहले भी जब ये फोर्टी टू रुपीज़ के रेंज में गया था, गिरकर वापस पैंतीस रुपये पर आने के बाद एक अच्छी रफ्तार पकड़ी थी, वापस गिरकर छत्तीस पे आया था, वापस तेज़ी पकड़ के ये गया ज़रूर था फोर्टी थ्री फोर्टी फोर पर, अब वापस गिरकर वापस थर्टी नाइन पर आया, फिर तेज़ी दिखाई, फिर वापस नीचे आ रहा है। तो कहीं ना कहीं पैंतीस से चालीस रुपए का जो लेवल है वो एक इनिशियल सपोर्ट के तौर पर यहाँ पर काम कर सकता है। अगेन मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वहाँ पे बॉटम बन जाएगा, जी नहीं, बॉटम कहाँ बनेगा ये कोई नहीं जानता है। एक इनिशियल सपोर्ट के तौर पर वो लेवल काम कर सकता है। और अगर आप देखो तो सुजलॉन के अलावा एक और कंपनी है आइनॉक्स विंड, यहाँ पर भी गिरावट अब देखने को मिल रही है। आज दो परसेंट की गिरावट यहाँ पर भी है। एक महीने में अगर आप ये ये देखो तो छः सौ चालीस छः सौ पैंतालीस रुपये से गिरकर ये भी नीचे आया है। अगर एक साल में परफॉर्मेंस देखो तो भाई साहब इसने भी सुजलॉन की तरह तीन सौ पचासी परसेंट का रिटर्न बनाकर दिया है। ये सौ रुपये एक सौ पंद्रह रुपये का शेयर था, गया था ये भी छः सौ तीस पे, वापस गिरावट आई, साढ़े चार सौ पर आने के बाद इसने भी तेज़ी पकड़ी, यहाँ पर फिर से गिरावट शुरू हो रही है। और और अगर आप चाहते हैं कि मैं आइनॉक्स विंड के ऊपर भी एक डिटेल वीडियो बनाऊँ तो कमेंट में इसका नाम लिखेगा, जितनी ज़्यादा कमेंट आएगी उतना ही जल्दी वीडियो आएगा। तो वापस लौटते हैं सुजलॉन की तरफ। तो कहीं ना कहीं एक रेंज मुझे लगता है ये पैंतीस से चालीस रुपये का जो रेंज है वहाँ पर एक सपोर्ट बनना चाहिए। अगेन अब ये थर्टी नाइन पे बनेगा, थर्टी एट पे बनेगा, थर्टी फाइव पे बनेगा, ये कोई नहीं जानता, ठीक है। और जहाँ तक बात करें वॉल्यूम्स की तो पिछले कुछ टाइम से वॉल्यूम यहाँ पर थोड़े से कम ज़रूर हुए हैं, लेकिन फिर भी अभी भी साठ लाख के आसपास के वॉल्यूम ट्रेड हो चुके हैं और बाजार जस्ट अभी खुला है। जहाँ तक बात करें एक टाइम ऐसा भी था जब साढ़े चार सौ रुपये का शेयर हुआ करता था, हालांकि बहुत पुरानी बात है। इसका जो मार्केट कैप है ये फिफ्टी थ्री थाउजेंड करोड़ के आसपास का देखने को मिल रहा है। कंपनी के बारे में अगर हम बात करने जाए तो according to Money Control user hundred percent लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, हंड्रेड परसेंट लोग। और तो और जहां तक इनके पिछले कुछ अगर आप देखोगे इनसाइडर ट्रांजैक्शन देखोगे दो हज़ार तेईस के है, हालांकि ये तो बिकवाली वाले थे, और अगेन जिस प्राइस से बेचे गए थे उससे तो कहीं ऊपर ट्रेड कर ही रहा है, ठीक है। और जहां तक इनके रिजल्ट्स अगर आप देखो तो अभी तक कोई डेट सामने नहीं आई है, लेकिन मार्केट अच्छे नंबर्स एक्सपेक्ट कर रहा है, ठीक है। मार्केट इनसे अच्छे नंबर एक्सपेक्ट कर रहा है। दो ब्रोकरेज हाउस ने काफ़ी बढ़िया पॉजिटिव कमेंट्री भी दी हुई है इसको लेकर। डिविडेंड अगर आप देखो तो पे नहीं कर रहा है, लेकिन मुझे लगता है कि शायद इस साल नहीं, अगले साल नहीं, उसके बाद ये पे करना स्टार्ट कर सकता है। रीज़न ये है कि ये ये कंपनी अभी अभी तो भैया नुकसानी से बाहर आई है, अभी अभी तो डेट से बाहर आई है ये, तो इतना जल्दी पैसा नहीं आ, हल्का करेंगे ये, ऐसा लगता है मुझे। वैल्यूएशन वाइज अगर आप देखोगे तो इसका पी एट्टी टू का है, महंगा है। सेक्टर पी फिफ्टी सेवन का है ये, तो महंगे वैल्यूएशन के ऊपर ज़रूर है। और जहाँ तक देखा जाए तो हंड्रेड परसेंट एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। फिनेंशियल्स अगर आप देखो इसके तो अच्छे हैं। लास्ट दिसंबर क्वार्टर में दो सौ तीन करोड़ का प्रॉफिट था और एक हज़ार पाँच सौ सत्तर करोड़ का रेवेन्यू था इनका, जो कि काफ़ी अच्छा इसीलिए है क्योंकि इससे पहले के क्वार्टर में सौ करोड़ का इनका प्रॉफिट हुआ करता था। और अगर आप देखो तो उससे पहले नुकसान में भी थे ये कंपनी, डेट में दबी हुई कंपनी थी ये, ठीक है। बाद में इन्होंने अपने डेट को रिस्ट्रक्चर करा और ये तीसरी बार रिस्ट्रक्चर करा, तो उससे पहले भी दो बार कंपनी अपने डेट को रिस्ट्रक्चर कर चुकी थी, लेकिन बाद भी कुछ हुआ नहीं था, डेट में फिर भी धंसती गई। लेकिन तीसरी बार रिस्ट्रक्चर करने के बाद इन्होंने पैसा रेज कर लिया और उससे इनको फ़ायदा हुआ। और पिछले कुछ टाइम में कई बड़े ऑर्डर्स भी इनको मिलते नजर आए, जो कि अगेन अच्छी बात है इनके लिए। और अभी मार्च के नंबर आने वाले हैं, और मार्च के नंबर इंपॉर्टेंट पता है क्यों है? क्योंकि पिछले साल मार्च में इनका जो प्रॉफिट था वो दो सौ अस्सी करोड़ का था, जो कि काफ़ी अच्छा प्रॉफिट था ये, और एक हज़ार नौ सौ पचास करोड़ का रेवेन्यू भी था। तो कंपैरिजन होगा ये वाले मार्च के क्वार्टर से। लेकिन जो एनालिस्ट है, जो दो ब्रोकरेज हाउस की कमेंट्री आई है वो पॉजिटिव है। उनका ये कहना है तक कि तकरीबन दो हज़ार पाँच सौ करोड़ तक के रेवेन्यू ये क्लॉक कर सकता है, मतलब ये रेवेन्यू पोस्ट कर सकता है इतने, और प्रॉफिट भी तकरीबन दो सौ अस्सी से तीन सौ तीस करोड़ के आसपास दिखा सकता है। ये दो ब्रोकरेज हाउस की कमेंट्री थी और ये वाकई में अच्छी कमेंट्री है। और अगर वाकई में ऐसे नंबर आ गए तो डेफिनेटली वापस से पहिया घूमेगा, तेज़ी आएगी, अगर आए तो, ठीक है, अगर आए तो तो वो बात याद रखिएगा। और जहाँ तक शेयर होल्डिंग के बारे में देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग thirteen point two nine percent है। इंस्टीट्यूशन बड़ा गेम खेल रहे हैं, स्पेसिफिकली यहाँ पर एफ आईज और म्यूचुअल फंड्स। म्यूचुअल फंड्स अगर आप देखोगे तो अगस्त दो हज़ार तेईस में holding four point nine eight percent की थी, सितंबर में घट के फोर पॉइंट सेवेंटी परसेंट पर आए। दिसंबर में तो भाई साहब बहुत ज़्यादा बेच दिए इन्होंने, वन पॉइंट थर्टी थ्री पर आ गए। लेकिन मार्च में फिर से खरीदारी करने के लिए आ गए one point eighty six percent. Domestic हालांकि लगातार बेच ही रहा है, five point ninety three percent से घट घट के फोर पॉइंट एटी टू पर आए और अभी फोर पॉइंट फोर्टी फोर। लेकिन सरप्राइज किसी ने करा है तो वो एफ I S वो लगातार खरीद रहा है, ten point eighty eight percent से सेवनटीन पॉइंट एटी थ्री और अब नाइनटीन पॉइंट फिफ्टी सेवन। तो सरप्राइज यहाँ पर एफ I S ने बहुत ज़्यादा करा हुआ है, अच्छी बात। देख अब देखते हैं कि भाई साहब ये बढ़ाते रहता है, मेंटेन करके रहता है, या फिर क्या पता कि प्रॉफिट होने पर ये भी बिकवाली करना शुरू कर देते हैं, ये देखना रहेगा। यहाँ पर रिटेल और अदर की मिलाकर sixty point eighty five percent की होल्डिंग है, जिनमें से retail investor twenty five point ninety three percent पर है, other parties thirty four point ninety one percent का स्टेक यहाँ पर लेकर बैठे हुए हैं। देखिए ओवरऑल अगर बात करिए तो प्रमोटर की होल्डिंग वैसे कम ज़रूर है, ठीक है, लेकिन एक टाइम पे प्रमोटर की अस्सी परसेंट से भी ज़्यादा का स्टेक गिरवी था, आज एटलीस्ट वो गिरवी नहीं है। जब इनसे पूछा गया था प्रमोटर से कि क्या वो अपना स्टेक यहाँ पर बढ़ाएंगे, तो उन्होंने ये कहा कि अभी उनका कोई प्लान नहीं है, आगे सोचेंगे इसके बारे में। तो मुझे लगता नहीं कि प्रमोटर अपना स्टेक यहाँ पर बढ़ाएंगे, पहले कंपनी को स्टेबल करने की ही कोशिश करेंगे। और मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में कंपनी स्टेबल होनी चाहिए, क्योंकि धीरे धीरे कंपनी प्रॉफिटेबल हुई है और पहले वाला सिनारियो नहीं रहा है, ठीक है। जो तेज़ी आई है, देखो ऐसी तेज़ी ना पाँच सालों में पहली बार आई है, पहली। इवन अगर आप मैक्सिमम चार्ट भी देखोगे तो इससे पहले एक झटके में गिरे ज़रूर थे ये, लेकिन ऐसी तेज़ी नहीं आई थी दो हज़ार ग्यारह से के बाद अगर आप देखोगे, इवन दो हज़ार नौ से ही अगर आप देख लो तो ऐसी तेज़ी नहीं आई थी। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि कंपनी लगातार अच्छे नतीजे रिपोर्ट करती रहे। डेट में से बड़ी मुश्किल से बाहर आए हैं तो भैया बाहर ही रहे ये, आगे और पैसा कमाए कंपनी, ऐसी मैं उम्मीद करके चल रहा हूँ यहाँ पर। तो मैं यही कहूँगा आपसे सुजलॉन को लेकर के, देखिए खरीदारी करी है तो बने रहिए, लेकिन फ्रेश बाइंग के जहाँ तक बात है, अगेन यहाँ पर आपको लॉन्ग टर्म के बारे में सोचना पड़ेगा, शॉर्ट टर्म के बारे में नहीं, क्योंकि ये कंसोलिडेट वाले जोन में है, ठीक है। आप आप देखो तो अटका है एक जोन में, तो यहाँ पर अगर आपको एक दो महीने के लिए निवेश करना है तो ये कंपनी आपके लिए है नहीं, क्योंकि ये अटक सकता है कितने टाइम के लिए ये कोई नहीं जानता है। तो यहाँ पर आपको लॉन्ग टर्म के बारे में सोचना होगा, और अगर लॉन्ग टर्म के लिहाज से देखो तो मुझे ख़राब नहीं लगता है ये कंपनी, दिक्कतों से बाहर आ चुका है ये, ठीक है। लेकिन हाँ, इसका मतलब ये नहीं है कि आप किसी एक लेवल पे बहुत सारे शेयर्स खरीद के बैठ जाओ, फिर फिर गिरावट आए तो बोलो कि अब मैं क्या करूँ, ठीक है। यहाँ पर अगर आप खरीदारी कर रहे हो तो आपको बाय ऑन डिप्स का अप्रोच रखना चाहिए। पैंतीस से चालीस रुपए की रेंज में अगर आप अगर आपको हज़ार शेयर खरीदने तो ढाई सौ क्वांटिटी आप पैंतीस से चालीस की रेंज में आप चाहो तो ऐड कर सकते हो। पैंतीस के नीचे जाए तो और ढाई सौ क्वांटिटी ऐड करो। उसके बाद हर तीन चार रुपए की गिरावट पे जो ढाई सौ क्वांटिटी है उसको ऐड करके चल सकते हो। एक एक रुपए की, की गिरावट में एवरेज करने मत लग जाइएगा, एटलीस्ट दस बारह परसेंट का डिक्लाइन होना ज़रूरी है यहाँ पर, तब जाके ऐड करने की ज़रूरत है। और दूसरी बात, नज़र रखिए इस कंपनी के ऊपर, और एक अच्छी सिचुएशन में ज़रूर है। आने वाले टाइम में गवर्नमेंट भी जो है वो बहुत ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करने वाली है विंड एनर्जी की तरफ। और दूसरी सुजलॉन को लेकर अभी खबर भी आई थी मर्जर को लेकर भी, तो मर्जर भी इनका बहुत जल्दी इन्हीं की सब्सिडरी कंपनी है, ठीक है, उसी के साथ होने वाला है, किसी और के साथ नहीं। जिससे एक फ़ायदा ये होगा कि भाई साहब इनको इनको जो गवर्नमेंट ऑर्डर मिलते हैं, प्रोजेक्ट मिलते हैं, वो इनको हेल्प हो जाएगी। और दूसरी बात, अगर आप सब्सिडरी कंपनी देखो तो हो ये रहा था कि टरबाइन बनाने वाली कंपनी ये सुजलॉन होती थी, मेंटेनेंस वाली अलग होती थी इन्हीं के, लेकिन जो hundred percent wholly own subsidiaries company थी। अब दोनों को अगर मर्ज कर देंगे तो कहीं ना कहीं ऑर्डर बुक इनकी बहुत बहुत ज़्यादा बड़ी दिख जाएगी। तो ये एक अच्छी बात होगी यहाँ पर। आने वाले टाइम में इनके रेवेन्यू प्रॉफिट्स उम्मीद करते हैं कि बेहतर हो, तो नज़र रखिएगा। लेकिन जैसे कि मैंने कहा किसी एक लेवल पर बहुत सारे शेयर्स खरीद के मत बैठ जाना, ठीक है। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और सुजलॉन के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.